दिग्रस तहसील के कोविड केयर सेंटर में बीते दिनों से लगातार एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या बेतहाशा बढ़ोतरी में देखी गई है। ऐसे में शनिवार शाम तक यवतमाल से आरटीपीसीआर के तहत हाथ आई पांच पॉजिटिव रिपोर्ट और दिग्रस कोविड केयर द्वारा ली गई रैपिड एंटीजन टेस्ट में चिचोली ग्राम की एक महिला की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आने की जानकारी मिली है। इसके साथ ही शनिवार को ही साखरा गांव के सात लोग पॉजिटिव से निगेटिव होने से उन्हें डिस्चार्ज दिए जाने की जानकारी कोविड केयर के सूत्रों ने दी है। गौरतलब है कि बीते दिनों कोविड से बड़ी संख्या में डिस्चार्ज हुए लोगों की घर वापसी के बाद फिलहाल कोविड केयर में कुल मरीजों का आंकड़ा अब पचपन हो चुका है। मालूम हो कि हाल ही में महेश नगर निवासी एक शख्स की corona से भी मौत हुई थी, जिसके बाद तहसील में अब तक कोविड 19 से कुल 15 लोगों की मौत हो चुकी है। आपको बता दें कि रैपिड एंटीजन टेस्ट और आरटीपीसीआर टेस्ट के संबंध में जारी हुई नई सरकारी गाइडलाइंस के तहत दिग्रस कोविड केयर द्वारा प्राथमिकता के आधार पर रोजाना 25 रैपिड एंटीजन और 25 आरटीपीसीआर टेस्ट की प्रक्रिया जारी है। ऐसे में स्वेच्छा से टेस्ट के लिए आने वाले लोगों की मेडिकल इमरजेंसी की ज़रूरत को ध्यान में रखते हुए उन्हें कोविड 19 टेस्ट के लिए भी वैकल्पिक सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। corona के बढ़ते फैलाव के मद्देनजर देखा ये जा रहा है कि कई जगहों पर लोगों में corona का खौफ बरकरार है, जबकि corona से डरने के बजाय हमें corona से बचाव पर ध्यान देने की ज़रूरत है। मालूम हो कि corona महामारी के चलते राज्य के कई शहरों और गांव में corona के प्रकोप के साथ ही corona से खौफ से उपजी स्थिति डर को बढ़ावा दे रही है। ऐसे में संयम के साथ ही सावधानी बरतने और डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइंस का सख्ती से पालन करना हर नागरिक की जिम्मेदारी है, क्योंकि हमें corona को मात देने के साथ ही चारों तरफ corona को लेकर लोगों के दिलों में बैठे डर को दूर करना बेहद ज़रूरी है। INBCN news के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।